हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे जो कन्वेंशनल लोको में बीएल बॉक्स होता है तो उसमें क्या क्या स्विच होता है, कौन सा स्विच किस काम में ले आया जाता है, वो सब देख लेंगे। ठीक है, तो ये जो पूरा है इसको बोलता है बीएल बॉक्स। और बीएल बॉक्स के ऊपर देखिए आठ स्विच है, नीचे आठ स्विच है। ठीक है, तो ऊपर वाला स्विच नीचे वाला टोटल इसको BL Switch बोलता है। और ऊपर वाला जो स्विच है वो एच टी सर्किट के ऑपरेट करता है, मतलब वो 250 से अबव वोल्टेज को ऑपरेट करने के लिए ये स्विच काम में आता है। नीचे वाला जो स्विच है वो एल टी सर्किट को ऑपरेट करता है। ठीक है, और इस पास में देखिए एक स्लॉट दिया हुआ है, ये है बी एल स्लॉट, यहाँ पे BL key लगता है। ठीक है, तो BL key अब नहीं है। ठीक है, यहाँ पे BL key अभी नहीं लगा है, तो BL key अभी लॉक, ये जो बीएल बॉक्स है वो अभी लॉक कंडीशन में है। तो बीएल बॉक्स लॉक कंडीशन में ये ऊपर वाला स्विच नहीं ऑपरेट होगा। ये सभी स्विच ऑफ पोजीशन में है, बट BL key जब लॉक होंगे तो उसका ऊपर वाला स्विच नहीं ऑपरेट होगा, मतलब एच टी वाला जो स्विच है वो नहीं ऑपरेट होगा, बट जो लोअर वाला जो स्विच है एल टी सर्किट वाला वो ऑपरेट हो सकता है। इसको अनलॉक करे बिना जो हम लोग ऑपरेट करेंगे तो ये प्रेस होगा, ठीक है, ये ऑन होगा, बट ऊपर वाला नहीं होगा। तो इसको अनलॉक करने के लिए क्या ज़रूरत है, BL key. तो BL key यहाँ पे ये फाइव ओ क्लॉक पोजीशन से जब घुमा के क्लॉकवाइज घुमाएंगे, ठीक है, फाइव ओ क्लॉक पोजीशन से सेवन ओ क्लॉक पे ले आएंगे तो ये बीएल बॉक्स अनलॉक हो जाएंगे। उसके बाद हम लोग इसको प्रेस करेंगे तो प्रेस होगा। तो पहले देखिए bldj, हम लोग का लोको में मेन सर्किट ब्रेकर वो वीसीबी होता है, ठीक है, उसको डीजे बोलता है। तो उसको ऑन ऑफ करने के लिए जो स्विच है वो হচ্ছে bldj। तो डीजे को ऑन करने के लिए, ऑन मतलब डीजे को क्लोज करने के लिए क्या प्रोसीड्योर है, पहले ये bldj को ऑन करना है, ठीक है, तो ये इसको नीचे कर देंगे। तो bldj ऑन करने के बाद blrdj को चार सेकेंड तक प्रेस करके रखेंगे। तो चार सेकेंड मतलब वो ऑक्सिलरी जब स्टार्ट हो जाता है उसके बाद ही छोड़ देंगे, ठीक है, तो चार सेकेंड लगभग टाइम लगता है। तो bldj हो गया क्या नाम, BL switch for main circuit breaker, and blrdj हो गया क्या ना, डीजे रीसेटिंग स्विच। ये क्या ना स्प्रिंग लोडेड स्विच है, ठीक है, इसको प्रेस करके छोड़ देंगे तो पहले वाला स्थिति में आ जाएगा, बट ये क्या होगा, प्रेस करके रखेंगे तो प्रेस ही हो रहेगा। तो ये bldj हो गया, ये blrdj हो गया, ये डीजे रीसेटिंग के लिए, ठीक है। और डीजे जब स्टार्ट क्लोज होता है तो अन रहता है, तो आर्नो को स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे स्टार्टिंग फेज देने के लिए ये स्विच दिया रहता है, ठीक है। और बाद में आएंगे डिटेल्स में, तो ठीक है। ये B L R D J, B L S N, B L S N क्यों ना, हम लोग का दो तीन मल्टी लोको रहेगा, ठीक है, दो तीन सात एक लोको को एक साथ जोड़ के चलाता है। तो पीछे वाला लोको में तो क्रू नहीं रहेगा, आगे वाला लोको से ही एल पी मास्टर रहेगा, तो उससे पीछे वाला लोको को ऑपरेट करने के लिए ये B L S N switch दिया रहता है। तो बी एल एस एन से क्या होता है, पीछे वाला का पेंटो लोअर हो जाता है। ये लोअर कर देंगे तो क्या होगा, पीछे वाला पेंटो जो लोको है उसका पेंटो लोअर हो जाएगा। ये हमेशा ऊपर ही रहता है मल्टी लोको में, जब ज़रूरत होता है पीछे वाला लोको का पेंटो लोअर करने के लिए तो ये आपको नीचे कर देंगे तो हो जाता है। अब देखिए उसके बाद है बी एल पी वी। ये वैक्यूम स्टॉक जब था, जब रेलवे में पहले पहले शुरू में वैक्यूम ब्रेक लगता था, ठीक है, तो तब ये शुरू शुरू में इसका काम आता था। अभी तो एयर स्टॉक हो गया, मतलब एयर ब्रेक सिस्टम लग गया सभी रेलवे में, तो अब इसका स्पेयर्स भी यूज हो गया, मतलब इसका यूज ही नहीं है, ठीक है, स्पेयर स्थिति में आ गया। अब उसके बाद B L C P, B L C P C P मतलब क्या हुआ, कंप्रेसर। हमारा इंजन में कंप्रेसर रहता है न्यूमेटिक प्रेशर बिल्डअप करने के लिए, तो उसका बी एल स्विच है, ठीक है। ये प्रेस करेंगे तो हमारा कंप्रेसर चालू होगा। बट यहाँ पे देखिए उसके बाद B L C P D, C P मतलब तो कंप्रेसर हो गया, बट डी मतलब यहाँ पे क्या हुआ, डायरेक्ट हो गया। ये दोनों में अंतर क्या है, ये वाला स्विच ऑन करेंगे, बी एल सी पी वाला जब ऑन करेंगे तब कंप्रेसर स्टार्ट होगा, बट कंप्रेसर प्रेशर तब तक क्रिएट करेगा जब तक 9.5 टू 10 केजी ना हो जाए, ठीक है। 9.5 10 केजी हो जाने के बाद क्या करेगा, ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा कंप्रेसर। स्विच तो ऑन, ऑन रहेगा बट कंप्रेसर ऑफ हो जाएगा। जब प्रेशर घट के 8 केजी हो जाता है तब अब ऑटोमेटिकली ये चालू हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं B L C P A, ये नहीं लिखा रहता बट ये ऑटोमेटिक काम करता है, ठीक है। वो सेंस करता है जो कितना प्रेशर है, वो प्रेशर घट जाने से ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाता है, प्रेशर ज़्यादा हो जाने से वो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए B L C P D, मान लीजिए कोई लीकेज हो गया, ठीक है, तो वहाँ पे तो प्रेशर लीकेज से बाहर हो जाता है, तो उस टाइम क्या होता है, हमारा कंप्रेसर को कंटिन्यू चालू में रखना चाहिए। तो कंटिन्यू चालू में रखने के लिए ये बी एल सी पी डी को क्लोज करना होता है, तो तब बी एल सी पी डी को क्लोज करता है। ये है B L V M T. B L V M T क्या है, ब्लोअर जो मोटर है, हम लोग का ब्लोअर मोटर किस काम के लिए दिया जाता है, नो ठंडा करने के लिए।
तो ब्लोअर मोटर को चालू करने के लिए वो B L B M T switch है। तो कौन सा कौन सा blower motor, M B M T one, M B M T two and M B R H, तीनों ब्लोअर मोटर है। M B M T one traction motor जो हमारा लोको में छः रहता है, ठीक है, तो ट्रैक्शन मोटर वन टू थ्री के लिए ब्लोअर नंबर वन जेटा M B M T one, traction motor four five six के लिए M B M T two and M B R H जो ट्रांसफार्मर का ऑयल होता है उसका ठंड ठंड करने के लिए वो एम बी आर एच काम में दिया जाता है। तो वो तीनों को एक साथ स्टार्ट करने के लिए एक ही स्विच है, ये B L V M T, ठीक है। तो ये हो गया एच टी कंपार्टमेंट वाला, जो एच टी सर्किट को ऑपरेट करने वाला स्विच, ठीक है, बी एल स्विच। नीचे में देखिए B L R A, B L R A, R A मतलब हो गया हीटर। कैब में ठंडा के मौसम में गर्मी करने वाला हीटर दिया रहता है, ठीक है। हीटर हम लोग यूज़ करते हैं विंटर सीजन में कैब को गर्म करने के लिए, ठीक है। तो इसीलिए बी एल आर ए एक ऑन करने से हमारा हीटर चालू होगा। बी एल क्यू पी भी एक स्पेयर स्विच है, इसके जगह ये B L R D J भी दिया रहता है किसी किसी में, तो ये स्पेयर एडिशनल दिया जाता है। ये ऊपर वाला B L R D J खराब हो जाता है तो नीचे वाला से काम चलता है, इसीलिए स्पेयर स्विच है, ठीक है। अब देखिए B L Z L F, B L Z L F क्या है ना, ये मार्कर लाइट है। हम लोग जानते हैं जो लोको में फ्रंट साइड में दो मार्कर लाइट रहता है, दो कलर का, एक होता है वाइट एक रेड, ठीक है। तो सामने दो रेड दो वाइट, पीछे की तरफ दो रेड दो वाइट रहता है। तो Z L F, B L Z L F जो है वो रेड मार्कर लाइट को ऑन करने के लिए, ये ऑन करेंगे तो हम लोग जिस कैब से लोको को ऑपरेट कर रहे हैं तो उसका रेड वाला मार्कर लाइट जल जाएगा। उसके बाद B L L M, B L L M क्या हो गया, कॉरिडोर लाइट का स्विच है, कॉरिडोर लाइट ऑन हो जाएगा, इसका ऑपरेट करेंगे तो। B L P R R, P R मतलब क्या हुआ, ये हेडलाइट हो गया। जहाँ पर भी आपको पी आर मिलेगा तो पी आर का मतलब हो गया हेडलाइट, are मतलब क्या होगा, रियर वाला। तो कैब वन से हम लोग ऑपरेट करते हैं तो कैब वन में इस साइड स्विच को ऑपरेट करेंगे तो कैब टू का हेडलाइट जलेगा, B L P R R, box lever switch for rear headlight. उसके बाद देखिए B L P R F, F मतलब क्या हो गया, फ्रंट। तो फ्रंट वाला हेडलाइट को ऑन करने के लिए क्या होगा, B L P R F दबाना होगा।
उसके बाद B L P R D, जो हेडलाइट हम लोग को चलाता है तो हेडलाइट का दो पोजीशन होता है, ठीक है। एक फुल जलता है, एक डिम जलता है। हम लोग एस डब्ल्यू आर में पढ़े हैं तो स्टेशन जाते समय कोई कैटल आ जाए तो तब डिम करना पड़ता है, ठीक है। तो डिम करने के लिए ये B L P R D को दबाना होता है, तो तब क्या होता है, हेडलाइट का जो रोशनी है वो डिम हो जाता है, धीरे हो जाता है। उसके बाद B L L F, B L L F क्या हो गया, वाइट मार्कर के लिए, वाइट मार्कर लाइट चलेगा ये दबाने से। तो ये आठ स्विच में ये तो दोनों बी एल एस एन ही है, ठीक है। ऊपर वाला जो दोनों स्विच है वो एक ही है, ठीक है। एक ऑपरेट करेगा तो दूसरा वाला भी नीचे होगा। तो ये है B L box and B L key, ये वाला हो गया BL key और एन बी एल स्विचेस, ठीक है। ये कहाँ रहेगा B L box and B L switches, ये लोको पायलट डेस्क में रहेगा, पायलट लैम्प के बगल में, दोनों कैब में ही रहेगा, ठीक है। और एक कन्वेंशनल लोको में ही देखने मिलता है, थ्री पेज में ये बी एल बॉक्स नहीं रहता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोग को समझ गया होगा। तो ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।